नमस्कार दोस्तों, एक और वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे pgt commerce का सिलेबस क्या-क्या है और आपको इसकी तैयारी कैसे करनी चाहिए। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और साथ ही साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा। आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर से करिएगा और आप जो टॉपिक हमसे पढ़ना चाहते हैं वो कमेंट ज़रूर से करिएगा। तो आने वाले समय में हम वो टॉपिक आपके लिए ज़रूर से लेकर आएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की। तो pgt commerce का जो सिलेबस है उसे दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। एक तो पार्ट वन, पार्ट वन में क्या आता है, वो आता है बिजनेस स्टडी और मैनेजमेंट, और सेकंड पार्ट में वो आता है तो वो है अकाउंटेंसी, मतलब अकाउंट्स को कवर किया जाता है और फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या होते हैं, अकाउंट क्या होते हैं, ये सब चीज़ें इनमें कवर की जाती है। तो मतलब अकाउंट्स पार्ट सेकंड में आता है और फर्स्ट में क्या आता है, बिजनेस स्टडी और मैनेजमेंट। तो चलिए बात करते हैं चैप्टर वाइज कि कौन-कौन से चैप्टर इसमें पूछे जाते हैं, उनका लेवल क्या होता है, और फिर हम बात करेंगे कि आपको इसे कैसे पढ़ना चाहिए और इस पूरे सिलेबस को कैसे कवर करना चाहिए ताकि आप एग्जाम में अच्छा परफॉर्मेंस दे पाएँ। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो बिजनेस स्टडी जो पार्ट एक है उसमें बिजनेस स्टडी और मैनेजमेंट आता है। तो बिजनेस स्टडी जो होता है वो काफ़ी आसान होता है in compare to management. Management के कंपैरिजन में बिजनेस स्टडी में पढ़ाया, इसमें जो सिलेबस कवर किया जाता है वो आसान होता है और इसमें मार्क्स लाना मैनेजमेंट की कंपैरिजन में आसान होते हैं। तो इसमें क्योंकि कंसेप्ट वाइज ज़्यादा होता है, आसानी से कंसेप्ट समझ में आ जाते हैं। कंसेप्ट तो दोनों ही तरफ होते हैं, बिजनेस स्टडी में भी और मैनेजमेंट में भी, परंतु बिजनेस स्टडी को पढ़ना और रिटेन करना आसान होता है इन कंपेयर टू मैनेजमेंट। तो चलिए बात करते हैं। तो सबसे पहला चैप्टर जो आता है वो आता है इंट्रोडक्शन ऑफ बिजनेस। तो बिजनेस क्या होता है, बिजनेस के कंसेप्ट क्या होते हैं, इसके अंदर ये कवर किया जाता है। तो ये काफ़ी आसान चैप्टर होता है। इसमें आपको बिजनेस के बारे में पढ़ना होता है कि बिजनेस की कैरेक्टरिस्टिक क्या होती है, बिजनेस का ऑब्जेक्टिव क्या होते हैं, मतलब बिजनेस क्यों बनाया जाता है, classification of business as a industry और commerce क्या है ये बताना होता है, फीचर्स क्या होते हैं बिजनेस के वो बताना होता है, इसके अंदर वो पूछे जाते हैं। और साथ ही साथ large scale small scale business क्या होते हैं इसके बारे में क्या होता है इसमें डिस्कशन किया जाता है। तो ये काफ़ी एक बेसिक चैप्टर होता है और ये काफ़ी आसान चैप्टर होता है। अब बात करते हैं चैप्टर नंबर टू पर, फॉर्म ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, मतलब बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन कितने प्रकार का होता है, बिजनेस किस किस प्रकार का हो सकता है, उसके बारे में ये क्वेश्चन पूछा जाता है, इस चैप्टर में बताया जाता है। और इससे क्वेश्चन जो आते हैं वो काफ़ी इजी होते हैं और आसानी से आपसे बन जाएंगे। अगर आप एक, एक या दो बार इसे पढ़ लेंगे तो आपको आसानी से सारे कंसेप्ट भी याद रहेंगे और क्वेश्चन एग्जाम में इसमें से पूछा जाता है। देखिए सोल प्रोपराइटर इसके अंदर आता है, जॉइंट हिंदू फैमिली या एच यू एफ भी कहा जाता है, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली भी इसे कहा जाता है, वो इसके अंदर कवर होता है। पार्टनरशिप साझेदारी क्या होती है, जॉइंट स्टॉक कंपनियां क्या होती हैं और कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशन क्या होते हैं। तो ये काफ़ी सरल होता है और आसानी से समझ में आने वाला चैप्टर होता है, तो ये आपको ज़रूर से कवर करना चाहिए। इसके बाद आता है बिजनेस ऑनरशिप, मतलब प्राइवेट क्या होती है, प्राइवेट कंपनी, पब्लिक कंपनी क्या होते हैं, जॉइंट सेक्टर पब्लिक एंटरप्राइज क्या होते हैं, और क्या होता है ग्लोबल इंटरप्राइज, मतलब मल्टीनेशनल कंपनियां क्या होती है और जॉइंट वेंचर क्या होते हैं। इसमें देखिए ये जो दो चैप्टर शुरू के हैं, ये दो चैप्टर, ये दो चैप्टर कंसेप्चुअल होते हैं। इसमें आपको कंसेप्ट बताया जाता है कि पब्लिक सेक्टर कंपनी क्या होती है या सोल प्रोप्राइटर क्या होते हैं, पार्टनरशिप क्या होती है। तो एक कंसेप्चुअली आपको बताया जाता है हर एक नेचर का कि किस किस टाइप के होते हैं बिजनेस और उनकी ऑनरशिप कैसी होती है, प्राइवेट कंपनी क्या होती है, पब्लिक कंपनी। तो यहाँ से क्वेश्चन आते हैं और काफ़ी बेसिक क्वेश्चन आते हैं। इसके बाद बात करेंगे बिजनेस सर्विस, मतलब इसमें ये बताया जाता है कि बिजनेस किस किस प्रकार की सर्विस देता है, तो वो इस चैप्टर के अंदर डिस्कस किया जाता है। मतलब बैंकिंग कंपनी क्या हो-, बैंकिंग क्या होता है, इंश्योरेंस क्या होता है, ट्रांसपोर्टेशन क्या होता है, वेयर हाउसिंग क्या होते हैं, कम्युनिकेशन क्या होते हैं, impact of technology on business. अब impact of technology of business में क्या आ जाएगा, बिजनेस पर टेक्नोलॉजी का क्या इंपैक्ट पड़ा। तो देखिए पहले भी व्यापार, अब इसके अंदर क्या पूछा जाएगा, ई commerce क्या होता है, ऑनलाइन पेमेंट सर्विस क्या होती है। अभी ई commerce, क्योंकि देखिए पहले बिजनेस, पहले भी सामान बिकता था, आज भी सामान बिकता है, परंतु डिफरेंस क्या गया, पहले लोग, अ, नॉर्मली शॉप पर जाते थे और सामान खरीदते थे, आजकल व्यक्ति ऑनलाइन सामान खरीद रहा है। तो टेक्नोलॉजी का इम्पैक्ट क्या हुआ, अब ऑनलाइन बिजनेस चालू हो गया। तो ये टेक्नोलॉजी का इम्पैक्ट है जो इसमें कवर होगा। तो इस प्रकार का कंसेप्ट इसमें पूछा जाता है। मैंने आपको पहले ही बता दिया कि बिजनेस स्टडी के जो कंसेप्ट होते हैं वो रिटेन करने में आसान होते हैं और इसमें से चैप्टर में से जब क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो आसानी से बनते हैं, तो इसे कभी भी छोड़ना नहीं है, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं ट्रेड। अब देखिए इसमें ट्रेड मतलब व्यापार के अंतर्गत आपसे पूछा जाएगा। इसके अंदर जो चैप्टर कवर किए जाएंगे, इंटरनेशनल ट्रेड क्या होता है, रिटेल वेयर होलसेल ट्रेड क्या होता है, और क्या emerging mode, modes of business. अब इमर्जिंग मोड ऑफ बिजनेस में क्या आ जाएगा, ई commerce आ जाएगा, ये सारी चीज़ें, ड्रॉप शिपिंग बिजनेस जैसे आजकल आया है वो इसमें पूछा नहीं जाएगा, मैं एग्जांपल में बता रहा हूँ, पर ई commerce बिजनेस जो है इमर्जिंग बिजनेस मोड्स में आएगा। ई बिजनेस जो ई commerce बिजनेस है वो, आउटसोर्सिंग क्या होता है, तो देखिए अब आउटसोर्सिंग में क्या होता है, आउटसोर्सिंग एक तरह की सर्विस होती है। सर्विस का मतलब क्या होता है इसमें आउटसोर्सिंग में कि आप जो व्यापार कर रहे हैं उसमें क्या हो गया, जैसे मान लीजिए आपका व्यापार है उसमें आपका अकाउंट खुद ही संभालते हैं, तो अकाउंटिंग की सर्विस आपने किसी को दूसरे को दे दी, तो उस, उस चीज़ को कहा जाता है आउटसोर्सिंग। मतलब आपने अप-, अपना अकाउंट किसको दे दिया, बाहरी व्यक्ति को दे दिया, तो इसे कहा जाएगा आउटसोर्सिंग, ठीक है। तो ये कंसेप्ट इसमें पूछा जाएगा। इंटरनेशनल बिजनेस क्या होता है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट क्या होता है, ये पूछा जाएगा। और सबसे आईएमपी जो इसमें आएंगे क्वेश्चन, जहां से क्वेश्चन कंफर्मली पूछे जाएंगे वो जो है ये तीन ची-, ये तीन चार नाम, इनमें से क्वेश्चन कंफर्म आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। डब्ल्यू टी ओ क्या होता है, वर्ल्ड बैंक क्या होता है, I am F क्या होता है, U N C T A D क्या होता है, ये क्वेश्चन आपसे कंफर्मली यहाँ से क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। तो ये एक स-, सरल चैप्टर होने के साथ साथ I am P chapter भी, क्योंकि इसमें से क्वेश्चन आपसे पूछा ही जाएगा। और इसके बाद आता है बिजनेस फाइनेंस। अब देखिए ऊपर आपसे डिस्कस किया गया कि बिजनेस कैसा होता है, बिजनेस के प्रकार क्या होते हैं, प्राइवेट क्या होता है, पब्लिक क्या होता है। फिर हमने समझ लिया कि बिजनेस तो ये प्राइवेट भी हो सकता है, पब्लिक भी हो सकता है। अब इसके बाद हमें क्या देखना है, इसके बाद हमें देखना है कि बिजनेस प्रकार, प्रकार के कितने होते हैं, इंटरनेशनल भी कर सकते हैं और हम जो है होलसेल, प्राइवेट ये सब कर सकते हैं। अब ये तो कर लिया, पर इसके लिए हमें क्या चाहिए, बिजनेस फाइनेंस। तो फाइनेंस के लिए भी यहाँ पर पूछा गया है। तो देखिए ऑनर, ऑनर्स और बोरोड फंड क्या होते हैं, मतलब खुद कैपिटल लगाते हैं उसे कहा जाता है ऑनर्स फंड, और बोरोइंग फंड मतलब आपने किसी से लोन लिया। सोर्स ऑफ राइजिंग फाइनेंस मतलब किस किस प्रकार से आप फाइनेंस ले सकते हैं। इक्विटी और प्रेफरेंस शेयर, देखिए कितना आसान चैप्टर है, ये आसानी सबसे बन जाएगा। ए डी जी डी आर और A D R, global depository receipt और इंडियन डिपॉजिटरी रिसिप्ट या अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसिप्ट, सॉरी यहाँ पर ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसिप्ट और एडीआर का मतलब होता है American depository receipt. Global depository receipt का मतलब ये होता है कि ये पूरे विश्व में कहीं भी जब कोई सिक्योरिटी इंडियन का कंपनी इशू करती है तो उसे कहा जाता है ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसिप्ट। पर वही कंपनी जब अमेरिका में इशू करती है अपने सिक्योरिटी तो उसे कहा जाता है अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसिप्ट। ये एक आईएमपी कंसेप्ट है, यहाँ से इसमें से क्वेश्चन तो कन्फर्मली पूछे जाते हैं। इसके बाद बॉन्ड क्या होते हैं, ठीक है, रिटेन प्रॉफिट क्या होता है, पब्लिक डिपॉजिट क्या होते हैं, लोन्स फ्रॉम फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट क्या होते हैं, कमर्शियल बैंक क्या होते हैं, क्रेडिट रेटिंग एजेंसियां क्या होती हैं, ट्रेड क्रेडिट क्या होती है, माइक्रो क्रेडिट क्या होती है। ये क्वेश्चन काफ़ी सरल है, आसानी से आपसे पूछा जाएगा। Social responsibility, social responsibility of business क्या है, बिजनेस एथिक्स क्या है, और इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन। अब इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन से देखिए यहाँ पर लिखा गया है तो इसका मतलब क्या है, आपको इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के नाम पता होनी चाहिए, उनका कब कौन से इन्वायरमेंट एक्ट आए उनका पता होना चाहिए, और वो एक्ट की इम्प्लीमेंटेशन डेट क्या थी, ये क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है। और सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर बिजनेस, यहाँ पे आपसे कंपनी लॉ का एक सेक्शन, सेक्शन 135 पूछा जा सकता है, क्योंकि सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के लिए उसमें प्रोविज़न किया गया है, कंपनी कौन कौन कंपनी पे सी एस आर आपने सुना होगा, C S R provision applicable है, तो वो यहाँ पर कवर हो सकता है। तो ये तो हो गया क्या बिजनेस स्टडी का। अब आ जाता है मैनेजमेंट। मैनेजमेंट थोड़ा सा टफ होता है क्योंकि इसमें अ, बहुत जो होते हैं ऑथर होते हैं जो अपनी अपनी डेफिनेशन दी है, उन्होंने कुछ कंसेप्ट दिए हैं, इसके कारण थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। तो इसे आसानी से पढ़िएगा, इसे आराम से पढ़िएगा। यहाँ पर जब आप मैनेजमेंट में आए तो थोड़ा आराम से पढ़ें ताकि चीज़ें आराम से समझ में आए, आसानी से समझ में आ जाएंगी तो फिर वो रहेंगे। अब देखिए principle of management general and scientific, ये क्वेश्चन यहाँ से क्वेश्चन पूछा ही जाएगा। इसके बाद आ जाएगा बिजनेस इन्वायरमेंट। बिजनेस इन्वायरमेंट क्या होता है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा। और ये एक सरल चैप्टर है क्योंकि इसमें आ जाएगा लिबरलाइजेशन क्या होता है, प्राइवेटाइजेशन मतलब जब सरकार अपने नियंत्रण से हटा देती है प्राइवेटाइजेशन कहा जाता है। जैसे उसका परिणाम हुआ कि इंडिया में आप देखेंगे रिलायंस कंपनी, टाटा कंपनी, ऐसा प्राइवेट कंपनी है। क्यों आ पाई? क्योंकि सरकार ने अपने नियंत्रण से बाहर कर दिए व्यापारों को। तब ग्लोबलाइजेशन का मतलब क्या होता है, विश्व स्तर पर काम करना। जैसे आपने देखा कि आज हमारे यहाँ गूगल आया है, गूगल कहाँ है, अमेरिका की कंपनी, पर वो व्यापार कहाँ कर रहा है, इंडिया में कर रहा है। तो ये क्यों हो पाया? क्योंकि ग्लोबलाइजेशन के कारण हो पाया। तो ये कंसेप्ट आपसे यहाँ से पूछे जाते हैं, तो ध्यान रखिएगा और काफ़ी ईजी है।
मैनेजमेंट फंक्शन, ये थोड़ा सा टफ पड़ेगा, हल्का सा टफ पड़ेगा, ज़्यादा टफ नहीं है क्योंकि इसमें कंसेप्ट है, पर यहाँ से क्वेश्चन कंफर्मली आते हैं, या आईएमपी है, यहाँ से क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। इसके बाद आ जाएगा बिजनेस फाइनेंस, जो मैंने आपने बताया उसका ही एक अलग तरीके का रूप है यहाँ पर कि इसमें सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो वो पूछे जाएंगे बिजनेस कैपिटल स्ट्रक्चर और लीवरेजेस से। और फिक्स्ड और वर्किंग कैपिटल क्या होती है, यहाँ पर आपको मोदी गिलानी एंड मेयर अप्रोच भी याद रखनी चाहिए, वो डिविडेंड के ऊपर है तो वो भी पूछी जा सकती है। और वर्किंग कैपिटल क्या होती है, फिक्स्ड कैपिटल क्या होती है, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो याद रखिएगा। फाइनेंशियल मार्केट, अब यहाँ पर आपसे फाइनेंशियल मार्केट मतलब शेयर मार्केट क्या होता है और कैपिटल मार्केट क्या होता है, इंस्ट्रूमेंट्स क्या होते हैं, ये सब पूछा जाएगा। देखो स्टॉक एक्सचेंज यहाँ पर आ गया, सेकेंडरी मार्केट प्राइमरी मार्केट क्या होता है, यहाँ से आपको सेकेंडरी मार्केट प्राइमरी मार्केट को पढ़िएगा तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा, जब सेकेंडरी और प्राइवेट प्राइवेट सेकेंडरी और प्राइमरी मार्केट जब पढ़ें तब यहाँ पर एग्जाम्पल्स भी ध्यान रखिए, क्योंकि कई बार क्या होता है यहाँ से एग्जाम्पल पूछे जाते हैं, तो ध्यान रखिएगा। एग्जाम्पल दे देंगे आपको कि ये प्राइमरी मार्केट का एग्जाम्पल इनमें से कौन सा है, और चार बातें बता देंगे उनमें से एक सही रहेगा, तो ध्यान रखिएगा यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। स्टॉक एक्सचेंज आपको पता ही है, क्वेश्चन आएगा। इसके बाद आएगा क्वेश्चन सेबी से। सेबी एक आईएमपी है। सेबी क्यों आईएमपी? क्योंकि जो सिक्योरिटी मार्केट है, जो भी सिक्योरिटी इशू होता है इंडिया में, उससे रिलेटेड जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन बनाती है वो कौन बनाती है? सेबी बनाती है, तो यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा। ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, यहाँ ये इसमें बताया गया है सिलेक्शन क्या होता है, रिक्रूटमेंट क्या होती है, training and development and performance evaluation क्या होता है, थ्योरी क्वेश्चन आएगा, याद रखिएगा। सबसे ज़्यादा पूछे जाएंगे क्वेश्चन तो यहाँ से पूछे जाएंगे इसमें से। फिर मार्केटिंग में, क्योंकि यहाँ पर आएगा प्रोडक्ट मिक्स क्या होता है, मॉडल्स ऑफ मार्केटिंग क्या होते हैं, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा, और लेवल ऑफ मार्केटिंग इनमें से क्वेश्चन पूछा जाएगा। इसके बाद देखिए पूरा की पूरा आप क्या आ गया है, मैनेजमेंट आ गया, इंडिविजुअल बिहेवियर क्या होती है, मोटिवेशन कंसेप्ट क्या होते हैं, और learning learning and attitude, leadership क्या होती है, कम्युनिकेशन क्या होते हैं, ग्रुप्स डायनामिक्स क्या होते हैं, ये क्वेश्चन यहाँ से क्या होगा, आप थ्योरी क्वेश्चन चालू हो गए हैं तो यहाँ पर अच्छे से पढ़िएगा, आराम से पढ़िएगा। इसके बाद आएगा emerging trends in management. Management में इमर्जिंग ट्रेंड्स क्या आए हैं, ट्रेंड्स क्या आए हैं वो बताना होगा। और जो सबसे आईएमपी है यहाँ पर वो है ये बिजनेस स्टैंडर्डाइजेशन और आईएसओ। आईएसओ माइक आपने सुना होगा क्वालिटी स्टैंडर्ड के लिए रहता है, तो यहाँ पर आपसे क्या पूछेंगे, कोई सा भी एक आईएसओ मार्क दे देंगे और आपसे पूछा जाएगा कि ये किससे रिलेटेड है, किसके लिए दिया जाता है, तो आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पर जो आईएमपी आईएमपी होंगे मैं उसकी आपको लिस्ट बता दूंगा, अगर आपको ज़रूरत लगेगी तो वो आप पढ़ के जाएंगे, तो वहाँ से क्वेश्चन पूछा ही जाता है, हर बार एक क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है। टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट क्या होता है, बेंच मार्किंग क्या होता है, ये एक आईएमपी है। बेंच मार्किंग का मतलब क्या होता है, जब हम किसी अपने इंडस्ट्री में जो लीडर है उसको हमारा बेंच मार्क बना लेते हैं और फिर उससे अपने आप को कंपैरिजन करते हैं। जैसे आप मान लीजिए आप क्लास में पढ़ रहे हैं तो आप क्या करेंगे, अपने से अच्छे पढ़ने वाले बच्चे से देखते हैं कि यार वो इतना अच्छा पढ़ता है तो मैं अपने आप को कैसे वहाँ तक ले आ सकता हूँ। उसी मेथड को जब बिजनेस में बात किया जाता है, मैनेजमेंट फील्ड में बात किया जाता है, तो क्या कहा जाता है, बेंच मार्किंग।
कंज्यूमर प्रोटेक्शन क्या होता है, कंज्यूमर प्रोटेक्शन के लिए कौन सा एक्ट बनाया गया है, जैसे आपको पता ही है कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट आया है अभी नया, उसमें अमेंडमेंट हुए हैं, तो वो यहाँ पर आपको ध्यान रखना होगा। और क्या ध्यान रखना होगा, और एनजीओ क्या होते हैं उससे रिलेटेड यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो ये तो हो गया बिजनेस स्टडी और मैनेजमेंट की बात। अब हम बात किसकी करेंगे, अब हम बात करेंगे financial accounting and financial statement की। ये तो इसकी बात करेंगे अगले वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही था। ये वीडियो मैं फाइनेंस अकाउंटिंग की अगले वीडियो में बात कर लूँगा और आपको बता भी दूंगा कैसे पढ़ना है। तो देखिए, पढ़ने के लिए अभी मैं एक छोटा सा समरी दे देता हूँ। आपको क्या करना है, एक चैप्टर बिजनेस स्टडी से उठाना है। मान लीजिए इंट्रोडक्शन ऑफ बिजनेस उठा लिया आपने, और साथ ही साथ फिर आपको क्या करना है, एक आपको अकाउंट्स में से चैप्टर उठा लेना है। इस तरह से अपने आप को बांट करके आपको पढ़ना है और पढ़ के पूरा जाना है। सिलेबस आसान है, आसानी से पढ़ा जाएगा। तो चलिए अगले वीडियो में बात करेंगे financial accounting and financial statement analysis की, कि इसमें कौन-कौन से चैप्टर है, उनका लेवल क्या होता है, क्वेश्चन कैसे पूछे जा सकते हैं। और अगर आपको इससे रिलेटेड कुछ भी क्वेरी हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, या आपको कुछ कंसेप्ट समझ में नहीं आ रहा हो, या कोई आप अन्य एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ज़रूर से कमेंट करें और बताएं कि आप किस स्टेट से हैं, ताकि हम उससे रिलेटेड भी आपकी कुछ मदद हो तो वो भी कर सकें। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।